जो हमारे अर्याने के मुख्यमंत्री जी हैं, उनके कारियों से बड़ा ही संतूश कूँए नायब सैनी जी को हमारे बने हुए च्छे महीने हुए हैं और उनकी जो कारिया शैली करने का तरीक है हर दिन वो नए नए लौंच कर रहे हैं मुख्यमंत्री मतलब सूबे का मुख्यमंत्री मतलब हूटर सैरन बजाती गाड़ियों का बड़ा सा काफिला मुख्यमंत्री मतलब सरकार लेकिन सोच ये जब वही सरकार खुद चल कर आम आदमी की तरह आपके दर्वाजे तक पहुँच जाए आपको अपने हाथों से चाय बना कर पिलाए तो आपको यकीन नहीं होगा लेकिन हर्याणा के सीम नायब सैनी वाकई नायाब हैं और उनकी ही तरह उनकी ये तस्वीरें भी सीम सैनी रोहतक से गुजर रहे थे कि तभी रास्ते में एक चाय की दुकान देख वो वहीं रुख गए और चाय की टपरी पर जा पहुँचे ये दुकान थी कृष्णा जी की अब सीम खुद चलकर दुकान तक पहुँचे थे तो कृष्णा हैरान रह गए लेकिन जब तक वो कुछ कहते मुख्यमंतरी ने खुद मोर्चा समभा लिया और चाय की केतली चढ़ा दी आज पर सीम ने ना सिर्फ खुद चाय बनाई बलकि बना कर वहां मौजूद दूसरे गावालों को भी पिलाई मुख्यमंतरी महोदे की चाय ने गावालों की ये शाम यादगार बना दी लेकिन ये कोई पहला मौका नहीं है नायप सिंग सैनी भले ही प्रदेश की सबसे बड़ी कुरसी पर बैठे हो लेकिन वो जनता के लिए हमेशा अवेलिबल रहे हैं पिर चाहे वो जनता दर्बार के जरिये उनकी समस्याएं सुनकर उन्हें समाध्धान देना रहा हो या फिर जनता के सुखदुक की परवाह नायप सिंग सैनी कम वक्त में ही जनता के बीच जनता से जुड़े नेता की छवी बनाने में काम्याब रहे हैं नायप सैनी जी को हमारे बने हुए 6 महिने हुए है और उनकी जो कारिया शैली करने का तरीक है हर दिन वो नए नए लॉंच कर रही है काम करने के जैसे किसानों को ले कर ले लो किसानों के लिए MSP पे जो फसले खरीदे जाएंगी ये हर्याना रज्या पहला ऐसा बना जो MSP पे फसल खरीदेगा उनके नेतरतों में बीजेपी सरकार बहुत तरक्गी कर रही हैं और तरक्की आगे लिए पर कहीं किसानों के लिए हैं और रोजगार के लिए हैं और BPL कारों के लिए चाहे युवा हो या बुजर्ग, चाहे महिलाएं हो या किसान, सीम नायप सिंख सैनी हर किसी को अपने बीच के लगते हैं और राह चलते एक चाय की टपरी पर रुख कर चाय बनाने की उनकी यह तस्वीरें भी यही बताती हैं इसलिए तो सीम के हाथ की चाय पी कर ग्रावीर भी खुशी से बोल उठे, नायाब है मारा मुख्य मंत्री